भैया मुझे dsa नहीं आता है तो क्या मेरी अच्छी जॉब नहीं लगेगी, क्या मैं अच्छा पैकेज नहीं ले पाऊंगा? वो लोग जो कोडिंग जानते हैं क्या मैं उनके बराबर कभी पैसे कमा पाऊंगा? देखो ये सारे क्वेश्चंस मुझे फ्रीक्वेंटली सुनने के लिए मिलता है। अभी जब मैं जीएफजी गया तो वहां भी ऐसे ही क्वेश्चन थे कि भैया मुझे dsa नहीं आता है, मुझे बेसिक बेसिक चीज़ें आती हैं, एरे कर लेता हूँ, मैं स्टैक कर लेता हूँ, मैं लिंक लिस्ट कर लेता हूँ, क्या इतने में मेरी जॉब लग सकती है? तो देखो मुद्दे की बात यह है कि ये मार्केट में एक तरीके से ये ट्रैप चल क्यों रहा है कि आपको dsa आएगा तभी आपकी एक अच्छे पैकेज की जॉब लगेगी। ऐसा है क्यों? देखो क्योंकि ये बहुत दिनों से आपको सुनते में आ रहा होगा कि अगर आप पे कोडिंग आती है, अगर आप लीट कोड के चैलेंजेस करते हो, क्वेश्चन करते हो, dsa के क्वेश्चन करते हो, तभी आपकी एक अच्छी जॉब लग पाएगी। और उसमें कोई गलत बात है नहीं, ऐसा एक्चुअल में है। लेकिन ये कोई नहीं बताता है कि अगर मुझे dsa नहीं आ रहा होगा तो मैं कोई जॉब ले पाऊंगा, मेरे लिए कोई अच्छी जॉब बनी है, या फिर मैं उतने पैसे कमा पाऊंगा जितना एक मेरा दोस्त कमा रहा है dsa के लिए। तो देखो ये भी आप कमा पाओगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको dsa नहीं आता है तो आप क्या जॉब कर सकते हो, कैसे उनको ले सकते हो, ठीक है। ये बात मैं बताऊंगा आपको कि ऐसी कौन सी कौन सी जॉब्स हैं जो आप विदाउट dsa के इजीली कर सकते हो और वहां तक आप एक पूरे क्रम में पहुंचोगे कैसे। तो देखो अगर मैं पहले एक आपके जॉब की बात करूं जिसमें dsa बिल्कुल भी रिक्वायर्ड नहीं होता है, अगर रिक्वायर्ड भी होता है, अगर आप इसके एडवांस वर्जन पे जाओगे तो थोड़ा बहुत रिक्वायर्ड होता है। देखो कैसे कि जब मेरा पैकेज 15 के लगभग था तब मेरे दोस्तों का पैकेज जो Automation इंजीनियर थे तो 13 था, तो पैकेज में कोई डिफरेंस नहीं होता, ये मेरे खुद का एक्सपीरियंस है। तो अगर आप बनना चाहते हो एक मैनुअल टेस्टर तो इसमें आपका dsa बिल्कुल रिक्वायर्ड नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि पैकेज कम होगा, आपको थोड़े टाइम बाद उतना ही पैकेज मिल रहा होगा लेकिन थोड़े से कम मात्रा में। अगर आपको इसको और एनहांस करना है, भैया मुझे थोड़ा बहुत dsa आता है, जैसे कि अक्सर आपके क्वेश्चंस आते हैं कि मैं एरे कर लेता हूँ, मैं लिंक लिस्ट कर लेता हूँ, तो आप इसके एडवांस वर्जन की मैंने बात की, वो है Automation इंजीनियर। इतने हैवी क्वेश्चंस नहीं पूछेंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि हर किसी कंपनी में नहीं पूछेंगे, आपसे पूछ सकते हैं ऐसी टॉप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में dsa पूछ सकते हैं एसडीईटी के लिए, यानी कि टेस्टर के लिए, लेकिन most of the companies automation के लिए इतना हैवी इंटरव्यू नहीं ले लिया जाता, क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो अडोबी और मेक माई ट्रिप में काम कर रहे हैं, उनका ईजी इंटरव्यू रहा है। ऐसा नहीं कि आपसे कुछ नहीं पूछेंगे, लेकिन हाँ ये array link list collection and all ये पूछ लेंगे, बात पक्की है। इसमें आपको dsa की ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि भैया मुझे वो ट्री और ग्राफ और बैक ट्रैकिंग वाले क्वेश्चन आने चाहिए, नहीं, ठीक है। अब बात करता हूं मैं दूसरी चीज़ों की, मतलब दूसरे पॉइंट की, वो है आपका DBA. देखो अगर आपकी एसक्यूएल अच्छी है, आपकी ओरेकल पे कमांड है, आपकी माईएसक्यूएल पे कमांड है, तो आप एक डेवलपर से भी ज़्यादा पैसे कमा सकते हो। क्यों? क्योंकि देखो, जब मैं Cognizant के लिए काम कर रहा था तो हमारे पास एक DBA था जो यूएस में बैठ के हमें कमांड करता था और हमारी टीम में उसकी सबसे ज़्यादा सुनी जाती थी, क्योंकि एक डेडिकेटेड लेयर पे वो काम कर रहा था, बंदा एक्सपीरियंस था। तो देखो, मैं यहाँ से तुम्हें बता रहा हूँ कि इक्वल सैलरी मिलती है एक DBA को जितनी तुम्हें मिलेगी एक कंपनी में एज एन डेवलपर। इसमें कोई भी आपकी छुपाने वाली या झूठ वाली बात नहीं है, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। आपको इक्वली सैलरी मिलेगी और इक्वली आपको इंपॉर्टेंस मिलेगी, because आपकी इन्वॉल्वमेंट के अलावा कुछ हो नहीं सकता है। मतलब अगर आपकी इन्वॉल्वमेंट नहीं है प्रोजेक्ट में तो कुछ भी पत्ता नहीं हिलेगा। लोग बना लेंगे सर्विस लेयर, लोग बना लेंगे एप्लीकेशन लेयर, लेकिन आपकी डीबी लेयर नहीं बन पाएगी आपके बिना, because बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आप प्रोसीजर लिखोगे, आप व्यूज़ बनाओगे, हो सकता है आप स्कीमा बनाओ, आप एक प्रॉपर डेटाबेस डिज़ाइन करो, आप इंडेक्सिंग लगाओ, ये सारे काम आप खुद करोगे। ठीक है, अब चलते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ कि भैया ऐसी कौन सी स्किल है जिसमें DSA रिक्वायर्ड नहीं है, तो वो है आपकी DevOps. देखो, DevOps में आपकी लॉजिकल थिंकिंग जरूर रिक्वायर्ड होती है, लेकिन वहां पे मेन आपकी जो स्किल है वो है आप एक एक इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बनाओगे। मेरे को चार सर्वर चाहिए तो आप वो स्क्रिप्ट लिख के कैसे तैयार कर दोगे, वो आपकी ज़्यादा डिपेंड करती है। DSA का बिल्कुल कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है एक DevOps में। हाँ, वो बात अलग है, देखो कंपनी कोई भी क्राइटेरिया रख के आपको छांटने के लिए कि बच्चे मेरे को हटाने हैं वो DSA रख दे, लेकिन एज एन स्किल में कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होता है आपका DevOps में। ठीक है, अब आपको इसके साथ साथ अगर AWS आता है तो बल्ले बल्ले है, क्योंकि आपकी वो एक एडवांटेज हो जाएगी DevOps के लिए। बात मेरी समझ में आ रही है? और यहीं पे मैं आपसे एक अगली स्किल के बारे में बात करूंगा, वो है आपकी Graphic Designer या फिर यूआई और यूएक्स डिजाइनर। देखो ये लोग क्या काम करते हैं, जैसे कि अभी हमने कोई भी कैंपेन की, ठीक है, जैसे कि मान लो हम एक ब्रांड के लिए शूट कर रहे हैं, एक ब्रांड को थंबनेल बनाना है या फिर कोई फोटो बनाना है, यहाँ पे आपके काम आते हैं Graphic Designers. कैसे कि वो पर्टिकुलर चीजें आप कैसे बनाते हो टूल्स का यूज करके, कैसे वो ग्राफिक डिजाइन होता है, कैसे एक पोस्टर डिजाइन होता है, ये आपको बहुत अच्छे पैसे दिलवा सकता है। एक Graphic Designer में DSA की तो देखो आपको पता है कि कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, सिर्फ आपकी स्किल्स मैटर करती है। तो यहाँ पे DSA तो दूर दूर तक आता ही नहीं है। अगर आप पे वो एडिटिंग आती है, अगर आप पे वो पोस्टर्स बनाना आता है तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो इसमें कोई DSA की रिक्वायरमेंट है ही नहीं। अब बात आ जाती है अगली कि भैया अब एक कोई भी ऐसी स्किल है, मेरे को ना तो डिजाइनिंग में इंटरेस्ट है, है ना, ना तो मुझे DevOps में इंटरेस्ट है, और ना ही मुझे वो मैनुअल क्यूए और ये Automation, मुझे ये कोड बोर्ड से दूर हटाओ, है ना, मुझे वो एडिटिंग भी नहीं करनी। तो देखो सिंपल आजकल ना अब हाँ हर चीज़ जो है वो यूट्यूब पे चल रही है, हर फेसबुक पे चल रही है, Linkedin पे चल रही है, इंस्टाग्राम पे चल रही है। अब जो कंपनीज हैं उनके बड़े बड़े अकाउंट्स हैं। कंपनी क्या करती है, यहाँ पे आते हैं डिजिटल मार्केटिंग पिक्चर में।
तो अगर आप एक ऐसे इन्फ्लुएंसर हो, मतलब आप एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंट भी हो, है ना, तो आप क्या कर सकते हो इन कंपनीज में as an as an digital marketer specialist काम कर सकते हो कि मैं आपका अकाउंट हैंडल करूंगा, मैं आपके लिंक जो मेरी आपकी Linkedin है उसको मैं हैंडल करूंगा, आपका जो इंस्टाग्राम है उसको हैंडल करूंगा, मतलब यूजर बेस बढ़ाऊंगा। और आप इनका रिजल्ट अगर आप कन्वर्ट करके देते हो अच्छे नंबर्स में तो they will pay you a good amount. मैं ये नहीं कहूंगा कि आपको एक डेवलपर के बराबर सैलरी मिलेगी, बट जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है आपकी सैलरी भी उसी प्रकार बढ़ती जाती है। लेकिन आप एक डेवलपर से ज़्यादा पैसा कैसे कमा सकते हो यहाँ पे? देखो, अगर आप एक डेडिकेटेडली कंपनी के लिए काम कर रहे हो तो थोड़ा सा मुश्किल है कि आपको वही कंपनी चार्ज करेगी, लेकिन उस कंपनी के साथ साथ जैसे एक डेवलपर अपने फ्रीलांसिंग क्लाइंट पकड़ता है, वैसे ही आप एज एन एक फ्रीलांसर काम कर सकते हो। एक बार में 2 से 3 कंपनी के अकाउंट मैनेज कर सकते हो। I have few friends जो बड़ी बड़ी कंपनीज के Linkedin, उनका इंस्टाग्राम, उनका जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे वो यूजर से इंटरेक्ट करते हैं, उनको मैनेज करते हैं, उनके लिए पोस्ट डालते हैं, उनका यूजर बेस बढ़ाते हैं और उनको अच्छे अमाउंट में पैसे मिलते हैं। तो I hope इस पूरी वीडियो से मैंने आपकी थोड़ी बहुत हेल्प की होगी। अगर इस पूरी वीडियो से थोड़ी सी भी गाइडेंस मिली है कि हम विदाउट DSA, विदाउट कोडिंग को टच किए कौन सी कौन सी चीज़ें कर सकते हैं सिवाय Automation के, बहुत सारी स्किल्स मैंने आपको बताई जो विदाउट DSA हो सकती हैं। तो अगर वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो hit the like button and do subscribe. और आपके लाइक करने से मुझे थोड़ी सी हेल्प मिलती है। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Till then take care, bye bye.